घर के बड़े कहते हैं कि सर्दियों में तिल और गुड़ ज़रूर खाना चाहिए, इसीलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तिल और गुड़ से बनी हुई सॉफ्ट वाली गजक, एकदम मुंह में घुल सी जाएगी, इतनी बेहतरीन बनती है। तो चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। हमने पैन लिया है जिसमें हम 200 ग्राम तिल डाल रहे हैं। एकदम लो फ्लेम पर इस तिल को हमें अच्छे से भूनना है, ब्राउन नहीं करना, चटकने तक नहीं भूनना है। 2 से 3 मिनट बस इसी तरीके से लगातार हम इसे चलाते रहेंगे और उसके बाद हम इसे अलग से किसी प्लेट में निकाल देंगे। ज़्यादा भूनेंगे तो ये कड़वे हो जाएंगे। तो 2-3 मिनट हमने इसे अच्छे से भून लिया है। इसे अलग से हम प्लेट में या किसी बोल में निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब सेम पैन में हम ले रहे हैं गुड़। 200 ग्राम गुड़ लिया है हमने। 200 ग्राम तिल है तो 200 ग्राम ही गुड़ भी लेना है। अब इसमें हम मिक्स करेंगे आधा कप पानी। अब एकदम लो फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। ध्यान रखिएगा फ्लेम जो है वो एकदम लो पर होना चाहिए और गुड़ को सबसे पहले हमें मेल्ट करना है। जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाएगा हम इसमें पिघला हुआ घी डालेंगे 1/4 कप, यानी 1/4 कप हम इसमें गर्म किया हुआ घी डाल देंगे। दोबारा हम इसे लगातार इसी तरीके से चलाते रहेंगे। फ्लेम को याद रखिएगा लो पर रखना है। आप शुरुआत में देखेंगे इस पर इस तरीके से बबल्स आ जाएंगे, झाग बनने लग जाएगी, लेकिन हमें लो फ्लेम पर लगातार चलाते रहना है। जैसे ही झाग हट जाएंगे गुड़ थोड़ा सा गाढ़ा होने लग जाएगा। लगभग आप मान लीजिए 5 से 6 मिनट हमने इसे लगातार चलाया है। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। चेक करने के लिए ठंडे पानी में, यानी जो नॉर्मल पानी होता है, मटके का पानी, उस पानी में हम थोड़ी सी जो बूंदें हैं इस गुड़ की डाल देंगे। अगर ये खिंच रहा है तो हमें इसे थोड़ी देर और पकाना पड़ेगा, लेकिन अगर ये इस तरीके से क्रंची हो गया है, टॉफ़ी की तरह टूट रहा है, तो बस समझ जाइए गुड़ तैयार है, इसे और ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है। फटाफट से इस पॉइंट पर हम इसमें डाल देंगे 1/4 चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालना है, सोडा नहीं, याद रखिएगा। बेकिंग पाउडर डालने के बाद फटाफट से मिक्स करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। बेकिंग पाउडर डालने के बाद में कलर भी चेंज होगा, ध्यान रखिएगा। और उसके बाद में हम इसमें तिल डाल देंगे। बेकिंग पाउडर डालने के बाद हमने गैस को बंद कर दिया है। गैस को बंद करने के बाद हम इसमें तिल डालकर फटाफट से मिक्स करेंगे। ये प्रोसेस जो है हमें थोड़ा सा जल्दी करना होगा। जैसे ही तिल और गुड़ मिक्स हो जाएंगे बढ़िया से, हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे एक थाली में। थाली में हमने पहले से ही घी लगा कर रखा हुआ है। आप चाहें तो थाली के ऊपर बटर पेपर लगा सकते हैं और बटर पेपर के ऊपर आप घी लगा सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे आप वैसा कीजिए।
अब इसे हम बेल लेंगे। बेलने के लिए जो ये हमने बेलन लिया है, इस पर भी हमने घी लगाया हुआ है। हमें इसे एकदम पतला बेलना है। मुझसे एक छोटी सी गलती हो गई थी कि मैंने इसे एकदम पतला नहीं बेला, थोड़ा मीडियम साइज़ में बेला, लेकिन आपको इसे पतला बेलना है। 30 मिनट हमने इसे छोड़ दिया। 30 मिनट के बाद ये एकदम क्रंची हो गई है और इसे हम इस तरीके से निकाल लेंगे। इसके हमने इस ऐसे छोटे-छोटे से टुकड़े कर लिए हैं। हमें इसे बारीक बारीक छोटे-छोटे हमें इसके टुकड़े करने हैं। आप चाहें तो छोटे-छोटे टुकड़े करने के बाद आप इसे थोड़ा कूट भी सकते हैं। तो ये जो टुकड़े हैं छोटे-छोटे से चिक्की के हमारे तिल गुड़ के, वो हम डाल रहे हैं ब्लेंडिंग जार में। थोड़े-थोड़े से डालने हैं, याद रखिएगा सारे एक साथ नहीं डालने हैं। और इसका हम पाउडर बना देंगे। जैसे ही इनका पाउडर बन जाएगा हम इसे निकाल देंगे एक टिन में, या फिर आप मिठाई की ट्रे में भी इसे निकाल सकते हैं। मैंने केक टिन के ऊपर बटर पेपर लगाया है और इसे निकाल दिया है। अब इसे हम अच्छे तरीके से लेवल कर देंगे। जितना मोटा आपको गजक का पीस चाहिए उसी हिसाब से आप इसे लेवल कीजिए। ऊपर से मैं थोड़े से पिस्ता डाल रही हूँ गार्निशिंग के लिए और इस पिस्ता को भी हम थोड़ा सा लेवल कर देंगे। अब बस 10 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने देंगे, इसे ज़्यादा देर के लिए छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। 10 मिनट के बाद हम इसे अपने पसंद की शेप में काट लेंगे। जब हम इसे काटेंगे तभी आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। बहुत ही सॉफ्ट बनती है ये, मुंह में एकदम घुल सी जाती है, मज़ा आ जाएगा आपको इसे खाकर। कैसी लगी है ये रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।